नमस्कार आदेप्रेंग अबर 29 और मैं हूँ आपके साथ अभी पन्ना जुला मुख्याले की जगनात स्वामी मंदर से निकलने वाली अत्यासिक रथ रयात्रा का प्रारम राज़ाशाही जमाने में हुआ था तबी से पुरी की तर्च पर पन्ना की ये रथ रयात्रा निकाल भीर के शद्धा के साथ निकाली गई पन्ना की जगनात स्वामी मंदर से भगवान जगनात बहन सुबद्दा और भाई बलबद्र के रथ जब निकाले गए तो गल्यों में सनाटा था और लोग अपनी च्छतों से भगवान के दर्शन कर पा रहे थे कभी गली शद्धालों से खचागज भरी होती थी लेकिन कॉर्णा जैसे संक्रमेंट बिमारी के कारण इस रथ यात्रा में ग्रहन लग था लेकिन सरकार के आदेश के बाद बिना भीरभार के शद्धा के साथ ये रथ यात्रा निकाली गई शद्धालों में खुशी है कि 170 साल वर्ष पुरानी परंपरा टूटने से बच लेकिन लोगों में इस बात की खुशी है कि जगनाज स्वामी की रथ यात्रा निकाली और रतों को चलाने के लिए श्रधालों की जगा पुलस प्रशासन के जवान लगाये गये थे और पूरी तरह सोचल डिस्टैंसिंग के साथ ही यात्रा निकली यह रत्रा निकालने के लिए स्थानी लोगों ने आवाज उठाई और जब यह बास सांसत बीडी शर्मा के पास पहुंची तो उन्होंने मुख्यमंति शिवरा सिंग चुहां से मुलाकात कर पन्ना की रत्रा निकालने का अनुरोद किया तब सरकाने पन्ना जला प्रशासन को रत्रा ना रोकने के आदेश दिये प्रशासन ने चाक चौबन विवस्था कर सड़कों में कर्फियों लगाकर यह रत्रा निकाली उमीद है अगली वर्ष बड़े उत्साहस यह रत्रा निकली कि यह पन्ना रियासत जो बुंदेल खंड छेत्र का एक बहुत बड़ा भूभाग है इसमें महराज लेट महराज थे किशोर सिंग वो बैशनों संपरदाय के थे और उन्होंने भगवान जगनाज जी की मंदिर की स्थापित की थी 1776 के आसपास इस तरीके से यह रत्यात्रा 176 वर्ष से अधिक वर्ष हो गए हैं इस कारिकम को करते हुए यह भगवान जगनाज जी का जो स्वरूफ है पूरी हमारा जो धार में किस्थल मठ है उसके अधार पर ही इस्थापित किया गया है यह भगवान जगनाज जी के मंदे से आज उनके निकास होगी और यहां से डेड़ किलोमीटर दूर वहां पर स्थापित होंग इस्थापित होंगे लखूरन में और वहां पर विस्राम करेंगे करोना की चलते प्रशासन ने बड़े ही तीखे कदम उठाये हैं कम कम शद्धालों की संख्या में ये रतियात्रा निकाली जाएगी पर हम धन्यवाद देते हैं मध्यपदेश शासन को जिनों ने ये रतियात्रा निकालने की अनुमती दी क्या परंपरा थी पहले निकालने की ये परंपरा कम से कम डेड़ सो पॉने दो सो साल पुरानी महराज किशोर सिंग पैदल चलके पूरी से मूर्तियां यहां लाके उन्होंने मंदिर में स्तापित की थी तब से लेके आज तक ये परंपरा चली आई है और हर वर्ष के बाती इस वर्ष भी भगवान जगनात की यात्रा निकाली जा रही है जैसे कि पहले उजूम दिखता था इस बार अब सांतिय पूर्वत निकलेगी इसके बारे में करोना को देखते हुए कम शद्धालूं की संक्राइब शद्धालू अपने घर से भगवान के दर्शन करें यही शासन की तरफ से प्रबंध है यह वास्ताव में परबरा हजारों वर्शों से चली आ रही है यह सबसे पहले पूरी में प्रारम हुई थी महराज इंद्रद्यूम ने अस्तापना वहां करके और तब से चालू की हुई थी उसमें भगवान श्री कृष्ण के साक्षास प्रूप में भगवाज जिगदी स सवामी जी विराजमान है वहां पर और बारव वर्ष्ट में जब कलेवर होता है तो यहां पन्ना के जो महराज साथ तकालिन महराज साथ समध अठाट 1817 में तो महराज किशोर सिंग जी करशासन था उन्होंने यह मंदिर बनाया था और स्थापित किया था यहां पर और जनकपूर से ताथ पर यह है कि जहां वह और इने जहां अस्तुत में आए वो जहां प्रादरभाव हुआ उनका जहां उत्पन हुए भगवान इसलिए वह जनकपूर कहलाता है वहां गुंडीचा मंदर कहलाता है और यहां भी ठीक उसी रूप में यहां पर जनकपूर में भगवान लक्ष्मी जी के पास में वहां जाती हैं तीन दिवस में यहां पहुंचते हैं यहां पर दो सो तीन वर्सों से निकल रही है और उनकाट काल के चलते प्रशाशन की मस्तेदी के बीच रत्यात्तरा तशवारम हो रहा है